छठा खत ट्रेन में। रात्रि बीत गई है और खेतों में सुबह का सूरज फैल रहा है। एक छोटा सा नाला अभी अभी पार हुआ है। गाड़ी की आवाज़ सुन सफ़ेद चांदनी के फूलों से सफ़ेद बगलों की एक पंक्ति सूरज की ओर उड़ गई है। फिर कुछ हुआ है और गाड़ी रुक गई है। इस निर्जन में उसका रुकना भला लगता है। मेरे अपरिचित सहयात्री भी उठाए हैं। रात्रि किसी स्टेशन पर उनका आना हुआ था। शायद मुझे संन्यासी समझकर प्रणाम किया है। कुछ पूछने की उत्सुकता उनकी आँखों में है। आखिर वे बोल रहे हैं, अगर कोई बाधा आपको न हो तो मैं एक बात पूछना चाहता हूँ। मैंने, मैं प्रभु में उत्सुक हूँ और उन्हें पाने को बहुत प्रयास किया है, पर कुछ परिणाम नहीं निकला है। क्या प्रभु मुझ पर कृपालु नहीं है? मैंने कहा, कल मैं एक बगीचे में गया था, कुछ साथी साथ थे। एक को प्यास थी, उसने बाल्टी कुएँ में डाली। गहरा कुआँ था। बाल्टी खींचने में श्रम पड़ा, पर बाल्टी जब लौटी तो खाली थी। सब हंसने लगे। मुझे लगा यह बाल्टी तो मनुष्य के मन जैसी है। उसमें छेद ही छेद थे। बाल्टी नाम मात्र को ही बस बाल्टी थी, बाकी छेद ही छेद थे। पानी भरा था पर सब बह गया था। ऐसा ही मन भी हमारा छेद ही छेद है। इस छेद वाले मन को कितना ही प्रभु की ओर फेंको, वह खाली ही वापस लौट आता है। मित्र, पहले बाल्टी ठीक कर लें, फिर पानी खींच लेना एकदम आसान है। हाँ, छेद बाल, वाली बाल्टी से तपश्चर्या तो खूब होगी, पर तृप्ति नहीं हो सकती है। और स्मरण रहे कि प्रभु न कृपालु हैं, न अकृपालु हैं। बस आपकी बाल्टी भर ठीक होनी चाहिए। कुआँ तो हमेशा पानी देने को राजी होता है, उसकी ओर से कभी कोई इनकार नहीं है। रात्रि बीत गई है और खेतों में सुबह का सूरज फैल रहा है। एक छोटा सा नाला अभी अभी पार हुआ है। गाड़ी की आवाज़ सुन सफ़ेद चांदी के फूलों से सफ़ेद बगलों की एक पंक्ति सूरज की ओर उड़ गई है। फिर कुछ हुआ है और गाड़ी रुक गई है। इस निर्जन में उसका रुकना भला लगा है।